क्या आपके body weight में sudden changes हो रहे हैं? क्या आपको हर समय सुस्ती और नींड का अनुभव होता है? क्या आपको पेट से सम्बंदित समस्चाय रहती हैं? और क्या आपको आपकी skin पर अक्सर खुजली का अनुभव होता है? अगर हाँ तो ये सभी लक्षण इस बात की तरफ संकेत करते हैं कि आप unhealthy gut की समस्चा से पीड़े थें लेकिन घबराएं नहीं क्योंकि इस वीडियो में हम आपको gut health को improve करने वाली कुछ remedies के बारे में बताएंगे लेकिन अभी तक अगर आपने कपी fit के YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए gut और gut health एक important लेकिन लोगों द्वारा काफी जादा ignore और underestimate किया जाने वाला इशू है और इसको ignore करने के परिणाम ततकालिक ना होकर अत्यदिक दूरगामी और पीड़ादाई होते हैं gut शरीर का वो स्थान है जहां से हमारा खाया हुआ खाना breakdown होकर पूरे शरीर में पोशक तत्वों के रूप में वित्रित होता है इसलिए यदि हमारा गट unhealthy है तो ना सिर्फ इस कारण हमारी overall health प्रभावित होगी बल्कि इस कारण हमारी immunity अत्यदिक घातक स्थर तक दुरबल हो जाएगी भारत की राजधानी दिल्ली में हुए एक सर्वे के अनुसार और पांच में से एक भारतिय किसी ना किसी तरह से unhealthy gut की समस्या से पीड़े थे और विशस तर पर तो ये आंकड़ा और भी चिंता जनक है और जिनको अभी तक इस समस्या की गंभीरता का अनुमान नहीं है उनके लिए ये जानना महत्वपूर्ण है कि unhealthy gut ही हमारे शरीर में होने वाली 95% बीमारियों का आधार होता है वो लोग जो इस बात की गंभीरता को अभी भी नहीं समझे वो इस वीडियो को यही पर स्किप कर सकते हैं लेकिन वो लोग जो अपनी gut health को लेकर थोड़ा serious हैं और unhealthy gut कितनी बड़ी समस्या है इस बात को समझ चुके हैं उनको उनकी समस्या से राहत दिलाने के लिए हम लाए हैं कुछ natural और trustworthy remedies जो उनके gut health को healthy बनाये रखने में उनकी सहायता कर सकती है remedy number one fiber rich foods अर्था ऐसे foods जिनमें fiber की मात्रा अधिक पाई जाती है USA based एक नामी institute के अनुसार यदि हम अपने भोजन में अधिक मात्रा में fibers का consumption करते हैं तो इससे हमारी gut health ना सिर्फ improve करती है बलकि अधिक fibers का ही consumption वो reason है जिसके कारण हमारा gut healthy भी बना रहता है इसलिए यदि आपको healthy gut चाहिए तो आप अपने भोजन में अधिक मात्रा में fibers का consumption करें इसके बाद आती है remedy number two यानि exercise unhealthy gut का सीधा सम्मन हमारी body की energy से होता है और हमारी body की energy यदि low है तो हमारे लिए किसी भी काम को कर पाना किसी चुनौती से कम नहीं होगा इसलिए अगर आप अपनी body और अपने gut की health को लेकर aware हैं तो आपको चाहिए कि आप अपने daily routine में exercise को शामिल करें ऐसा करने से ना सिर्फ आप energetic feel करेंगे साथ ही साथ आपकी gut health भी maintain रहेगी इसके बाद आती है remedy number three यानि yogurt योगर्ट अर्था दही probiotics में rich होता है और modern medical science और ayurveda दोनों की ही researches के अनुसार दही में मौझूद probiotics हमारी gut health को improve करने में कापी सहायकसिद होते हैं इसलिए यदि आप अपने द्यानिक आहार में दही का सेवन करते हैं तो इससे समय के साथ आपकी gut health improve होने लगेगी इसके बाद आती है remedy number 4 यानि limit artificial sweeteners जिस तरह दही का सेवन हमारी gut health के लिए एक वरदान है उसी तरह यदि हम artificial sweeteners का सेवन अधिक मातरा में करते हैं तो इससे हमारी gut health पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है क्योंकि इसके कारण हमारे gut में मौझूद healthy bacteria ठीक तरह से function नहीं करपाते हैं इसलिए artificial sweeteners के सेवन से जितना हो सके उतना बचें इसके अलावा स्वस्त दिन चर्जा का पालन करें और स्वस्त विचारों को धारन करें यदि आपके पास हमारे लिए कोई सवाल या सुझाव है तो हमारे साथ comment section में share करना न भूले वीडियो अगर informative लगा हो तो वीडियो को like और share करना न भूले और कपी fit के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में